Hello everyone, welcome to my YouTube channel BNB computer. आज मैं आपको बताने वाली हूँ MS Excel की सीट के बारे में। MS Excel की सीट पर अगर हमें कोई भी डाटा दिया हुआ हो तो हम उसमें मीटर क्यूब का कैसे यूज़ करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए।
सो, मैं आज आपको बताने वाली हूँ MS Excel की सीट पर मीटर क्यूब का कैसे यूज़ करते हैं, कैसे मीटर क्यूब लगाते हैं अगर हमारे पास कोई फॉर्मेट दिया हुआ हो तो। चलिए सबसे पहले हम विंडो आर की प्रेस करेंगे एंड ओके प्रेस करेंगे। ये हमारी MS Excel open हो जाएगी एंड हम न्यू शीट बनाने के लिए एक ब्लैंक शीट लेंगे। अगर हमारे पास ऑलरेडी कोई फाइल है सेव्ड तो हम उसको भी यूज़ कर सकते हैं। हमारे पास ऑलरेडी एक फाइल सेव है, हम इसी का यूज़ करेंगे। ये देखिए हमारा फॉर्मेट एकदम रेडी है। इसमें लिखा हुआ है how to type metre cube in Excel. Excel की सीट पर मीटर क्यूब का क्या यूज़ है। सबसे पहले S R number serial wise दिया हुआ है एंड एरिया पर जो हमारा एरिया है वो भी ड्रॉ है एंड हमें जो फाइंड आउट करना है वो है unit cubic metre. Unit cubic metre का मतलब है मीटर पर क्यूब का कैसे यूज करते हैं। सो फ्रेंड सबसे पहले हम एम प्रेस करेंगे, एम का मतलब है मीटर एंड अब हम थ्री राइट करेंगे एंड ओनली थ्री को हम सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए हमारा सेलेक्ट हो गया है एंड राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट सेल्स पर जाएंगे एंड यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है सुपर स्क्रिप्ट। सुपर स्क्रिप्ट को सेलेक्ट करेंगे एंड then press okay. ये देखिए हमारा मीटर और क्यूब मीटर के ऊपर आ गया है, वरना तो हमारा जैसे थ्री मिडल में आ रहा था वो अब टॉप पर पहुंच गया है। अब हम इसको कंट्रोल सी प्रेस करेंगे एंड बाकी बचे हुए एरिया को सेलेक्ट करेंगे एंड कंट्रोल वी से इसको पेस्ट कर देंगे। ये देखिए हमारी पूरी टेबल पर मीटर क्यूब आ गए हैं।
तो ऐसे करते हैं हम MS Excel की सीट पर मीटर क्यूब का यूज़। अगर आपको विडियो पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें एंड बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हमारी सारी वीडियोज़ का अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you.